हेलो मेरे लाड़ो मैं आपका अपना रोईत कुमार सोनी आज अपने डिस्कुस करने वाले हैं पियार मोड 2019 की वीडियो सोलिशन्स पे ठीक है चलिए एक्चलिए पियार मोड 2019 है ना दो बार हुआ था कुछ यही फिर आपका कोवीड की वज़ाए से तो उसमें जो first paper था ना most of states के अंदर वही paper था कुछ कुछ states में साइद उडिशा कुछ एक दो states मेरे को याद नाम तो याद ने कहां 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 पी था वहाँ पे एक अलग paper और हुआ था तो मैंने वह वाला paper लिया है जो most of states के अंदर हुआ था paper 1 है उसकी video solutions पे पन डिसकस करते हैं चलिए first of all आगे उसे क्या है from a square with sides of length 5 एक square 5 length का है triangle pieces from the four corner चलिए diagram बनाते हैं तो यह हो गया अपने पास में स्क्वेर अब इसमें एसे में वर्टिस दे देता हूं यह यह बी यह सी और यह डी सबका जो लेंथ है ओविसली स्क्वेर गोलना थी यह 555 करेगा ठीके ना टॉइनग्ल पीसज फ्रोन द फॉर कोर्णर चारो कोर्नर से रैंगल पीसस रैंगल पीसस का मतलब समय स परो मतलब यहां से भी लेंथ लेना पड़ेगा इतना और इससाड़ एक अपने को ट्राइंगल एसे बनाना पड़ेगा ऐसे four triangle बनाने बेटा जी ऐसे four triangle बनाने है अपन को अब वो same बन जाए बस मान कि यह चलो यह four triangle बन गए अपने पास चलिये अना length अपने equal रखेंगे क्यों equal रखेंगे उसका reason यह है triangle pieces from the four corners are removed to form a regular octagon जब भी ऐसा वर्ड लिखा हो ना regular regular का मतलब यह हो जाएगा में इसके अंदर regular octagon का मतलब सारी की सारी sides equal होने छी octagon की eight side वाला अब octagon की side equal होने के लिए आपका पास ये वाला अगर मैं X बोलता हूं कि ये पक्का X होगा ये main point है इसका ये X तो ये भी X reason क्योंकि side सपन को ये equal रखनी है तो सब का सब X कर दो ये भी X ये भी X ठीक है तो फिर क्या हो जाएगा ये भी आपका X ये भी X ये एक्स ये एक्स ये भी पास में कितना आजाएगा side ये आजाएगा five minus का two X ये जो side कितना जाएगा five minus का two X ठीक है और अगर मैं ये वाला side निकालनों तो ये कितना जाएगा रूट two X अब कोई बच्छा बोले का सर ये रूट two X कैसे आ गया अरे भाया जी ये 90 डिगरी बनेगा ना क्यों क्योंकि आपका दिया पहले सी square दिया वा तो ये X ये X तो ये root two X अब सुनो एक अपने पास line अचा ये ये तो total five था ये एक्स-क्स करके five minus two X को बोल दिया ऐ रेगुलर ओक्टागन ठीक है ना जब रेगुलर ओक्टागन बोला हुआ है तो sides length क्या होगी equal रहेगी तो ये आपका five minus two X है ये root two X है ये आएगी again five minus two X ये root two X केने का मतलब हो मैं ओक्टागन बना के दिखाता हूं ओक्टागन कौन सा ओक्टागन बने ये वाला ये वाला ये ओक्टागन बना है तो रेगुलर ओक्टागन है तो ये lengths side lengths होगी equal होगी तो अपने पास यहाँ पर क्या लिखेंगे five minus का two X is equal to root two X बस काम हो गया आपना यही मैं था आप तो calculation है simplify करो X common लिया two plus root two is equal to five X is equal to five upon two plus root two sorry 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 two plus root two तो rationalize कर दो two minus root two two minus root two तो यहाँ पर कितना आजाएगा यह तो आजाएगा five into two minus root two q क्यों क्यों कि यह कितना बनेगा four minus का two तो तो two आजाएगा five by two आजाएगा five by two two minus root two to rationalize करने पर X का value यह आगया आपनको X का value नहीं पूछा आपनको पूछा क्या हुआ हुआ है removed area की बात सल रही है तो removed area अगर मैं इस triangle की बात करूँ तो यह आपका base हो गया यह height हो गया तो अगर इस triangle के लिए बात करें तो अगर मैं यहाँ पर लिखूँ removed area तो कितना जाएगा half यह X यह X कितना हो गया half X square ऐसे कितनी triangle है एक दो तीन चार तो फोर triangle से तो इन्टू 4 कर देंगे तो आ गया 2 X square अब just value put करना है तो 2 into X square इसका value करो तो कितना आ जाएगा जी 25 by का 4 2 minus root 2 का whole square यह आ जाएगा ठीक है 4 minus 2 यह 2 आएगा नीचे बस कोई calculation mistake नहीं हो ठीक है तो यह आ जाएगा अपने पास में 2 आ गया अब इसका अगर अगर प्रोक्सिमेट वेल्यू यह अगर multiply करें तो यह 12.5 आ गया 12.5 को किस से multiply करना है 2 minus में 1.4 तो आपने बोल सकते है 0.6 0.6 का square हो रहा है तो 0.36 ठीक है multiply करेंगे तो 12.36 और multiply करो यार 12.525.36 तो आपने पास आगे जीरो जीरो फाइव फॉर और यह तीन के बाद लगाना 4.5 संथिंग आ गया तो एप्रोक्सिमेट नेरेस्ट इंदीजर क्या लिग देंगे अपन फॉर एप्रोक्सिमेट में नमनत आए ठीक है ना चलिए तो यह तो आपका answer आगया जी कभी easy questions था ज्यादा इसके अंदरेस्ट कुछ खास सीज़े थी नहीं तो यह अपना first questions होता है complete चलिए next वाले पर आगे बढ़ते है next वाला क्या दिया हुआ है fx एक function लिखा हुआ है fx is equal to x square plus ka ax plus ka b if for all non-zero real x एक functional rule दिया हुआ है f of x plus 1 by x is equal to fx plus f of 1 by x मतलों यहां पर जो लिखा हुआ ना a plus b तो f of a plus f of b ऐसे लिखा हुआ है ठीक है ना अपनको a और b के बारे में कोई जानकारी नहीं है ठीक है ना एक यहां पर यह condition दे दी उससे अपन एक value तो निकाल सकते हैं just करो क्या अगर fx लिखा हुआ है तो पहले तो उसका square किया फिर उसको a से multiple किया फिर उसमें b aid किया यह functional definition तो यही है ना तो इसको अपन यहां पर एगर मैं put करूँ x की जगह क्या put कर रखा है यहां पर अरे यह एक तो लिखा है fx एक लिखा है f of x plus 1 by x फर्क क्या है x को replace कर दिया x plus 1 by x है तो यहां जहां जहां x है वहां वहां x plus 1 by x तो यह x plus 1 by x का whole square functional rule ही है a into x plus 1 by x plus का b यह अपना क्या आ गया left hand side आ गया f of x plus 1 by x ही आ गया right hand side में fx तो जो दिया वो put कर दो और f of 1 by x क्या होगा one upon x put करेंगे x की जगा तो यहां पर आ जाएगा one upon x square यहां पर a by x और प्लस का b normal के लप्लसने simplify कर लो आ जाएगा answer तो यह x square plus 1 by x square plus का 2 plus a x plus a by x plus का b equal to यह लिखाई हुआ x square plus a x plus b plus 1 by x square plus a by x plus b तो यहां पर one upon x square से one upon x square x square से x square a x से a x a by x से a by x 1 b से 1 ये b oh my god इदर से 2 बचा इदर से only b बचा तो b का value आ गया only two value देखो एक तो आ गया अपने पास ठीक है ना तो इसका मतलो f x क्या बन किया आया f x बन किया है अपने पास में x square plus a x plus b का value 2 ये आ गया अब सुनना मेरी बात देख द्यान से यहां पर साब साब लिखा हुआ है all non zero real x मतलो इसके जो roots होगे ना वो real होगे है ना तो यहां पर मैं ये बोल देता हूँ इसके 2 roots है alpha बीटा अरे क्यों बोला दो root है ये लिखा हुआ था जी क्यूशंस में ठीक है ना अब मेरे को ये तो पता लग गया कि alpha into beta कितना आएगा product of root वो तो कितना आ रहे 2R है इसको देखते हुए लेकिन मेरे को a किसे आएगा a equal to क्या लिखेंगे sum of roots sorry a equal to कितना आ जाएगा sum of roots का value आगा minus a तो अपना लिख सकते है a equal to minus times sum of roots ये बोल सकते है ठीक है ना अब कोई बच्चा बोलेगा sir ठीक है product of root मालूम है अगर देखो आप 2 product of root कितना है 2 है 2 is a prime number prime number क्या होगा किस type के होगे या तो वो खुद से divisible होगा या फिर 1 से divisible होगा तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ alpha beta equal to एक तो लिख सकता है 2 into 1 ठीक है या फिर लिख सकता है alpha beta equal to 2 minus 2 into minus 1 दोनों possibility है या तो alpha beta minus 2 minus 1 या फिर ये वाला ठीक है अब अगर ये वाला possibility है या फिर 1 into 2 भी लिख सकते हो कोई दिकत नहीं है इसको ऐसे भी लिख सकते हो इसको ऐसे भी लिख सकते हो तो फिर इसको भी ऐसे लिख सकते हो ये चार possibility आएगी अगर ये है तो यहां से पन बोल सकते है alpha का value 2 मतलब मा अगर यहां पर लिखो यहां से बोल सकते है alpha का value 2 beta का value 1 यहां बोल सकते है alpha का value 1 beta का value 2 ठीक है यहां से alpha minus 2 beta minus 1 यहां से alpha minus 1 beta minus 2 मतलब ऐसे possibility आई तो यहां से तो अगर अपन करेंगे alpha plus beta कितना आ जाएगा दोनों case से ही 3 आ जाएगा तो A कितना जाएगा minus 3 आ गया A तो क्या minus multiple यहां से गर देखेंगे तो alpha plus beta कितना आ गया minus 3 आ गया तो A का कितना जाएगा 3 आ गया तो A का value 2 possibility है या तो 3 या minus 3 लेकर मेरे को A नहीं चीए मेरे को value चीए A square का तो A square तो दोनों case में कितना आएगा 9 आएगा और B का value तो fix था कितना 2 तो square 4 तो कितना answer आ गया 13 यह final answer है 13 आपका इसका answer आ जाएगा कितना अच्छे से questions को सजा के दिया था functional condition लगाया B की value निकाली roots यह था product of root यह है तो sum of roots में अलगलग case बना सकते हैं कि यह यह possibility हो सकती है अब यह पर अगर यह होता ना 3 होता तो भी ऐसी होता तेकि जब 4 हो जाता ना तो 4 के लिए अलगलग factor बनते हैं या तो 1 into 4 2 into 2 4 into 1 तो वह तो यह हो जाता है मतलब ऐसे बन जाते हैं यह दो इसके अलगलग फिर फिर वो negative हो रहाती तो यह से करके prime number के लिए तो कम case बनेगे अगर यह से कोई composite number होता ना तो फिर अलगलग case बनने की possibility ज़्यादा थी चलिए next वाले पर चलते हैं next वाला क्या दियावा है कि let x1 be a positive real number ठीक है x इस तो यह दे दिया कि positive real number x1 and for every integer n greater than or equal to 1 एक condition क्या दियावा है बोत ही प्यारा conditions है x of n plus 1 is equal to 1 plus x1, x2, x3 x1, x1, x2, x3 जहां से सुनना वेड़ा इधर n plus 1 है तो अपने 1 plus करके कितने तक multiple करेंगे 1 से start करते हुए n तक multiple स्वोच कुरू अगर मैं यहाँ पर 4 लिखूँ तो 1 plus क्या लिखेंगे 4 से एक जस्ट कम 3 तो x1, x2, x3 तक अगर मैं x यहाँ पर 5 लिखूँ तो 1 plus x1, x2, x3, x4 तक जस्ट एक कम तक लिखेंगे तो अपने को क्या दिया वाता x5 दिया हुआ है तो x5 दिया हुआ था तो x5 क्या लिखेंगे 1 plus x1, x2, x3, x4 इसका value दे रखा है कितना दे रखा है 43 दे रखा है यह काम निकल के आगे अपने पास और यह अपने को कहें ना कहीं पका यूज़ करेंगे अपने चलिए फिर अपने को निकालना क्या है what is the sum of digits of the largest prime factor of x6 बड़ा एक तो यह पी आरूमों का जो स्लेवेस है ना नंबर थियोरी बहुत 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 जदा यूसफुल है अगर पर बचा सीरियस होके इस एक्जाम की त्यारी कर रहे है तो मैं बोलूँगा नंबर थियोरी उसको एकड़म ऐसे टिप्स पर याद होने चाहिए इसकी थियोरम उसके कंसेप्ट सारी चीज़े आपको बने एक बुक आती है उस बुक को आप पर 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 परचेज कर सकते हूं काफी अच्छे एक्जाम है नाइन टेंथ के जो बच्चे एलेवन ट्वल्थ वाले भी देती है तो आपको एक अपना खुद का मेट्स में जो रिली इंट्रेस्टेड है एक खुद का एक लेवल पता लगे कि हाँ एक्सिक्स पर लेक्या आना है एक्सिक्स फिर क्या हो जाएगा वन प्लस एक्स तो एक्स त्री एक्स फॉर एक्स फाइफ यह आगे दे खुद किया एक्सिक्स था तो फाइट तक का मल्टिपल करेंगे अब सुनना काम की बात कैसे इस चीज़ को मैंने relate किया 1 प्लस मैंने इसको ऐसे लिख दिया ये एक जगह किया क्यों किया क्योंकि मेरे को इसका value मालू मैं इसका value कितना है 42 और मेरे को इसका value भी मालू मैं कितना दिया और x5 43 ये बन गया 1 प्लस x2 42 43 तो 42 43 का multiple कर दो आफ 6 और 12 तो 8 और 16 तो 6 10 8 1 1 8 0 6 1 8 गरेंगे तो 1 8 0 7 हो गया 1 8 0 7 हो गया x6 का value जो है अपने पास में ये क्या था x ये था अपने पास में n अपने पास में x6 का गाद मेरे पास value आ गया 1 8 0 7 अब यार इसके factors करो आफ चाहिए factor आ जाएंगे जीसके किस से divisible होगा आस में 7 आ रहा है 3 से देखो 3 से नहीं हो पाएगा 7 से भी नहीं 11 से भी नहीं 13 से 13 से करो तो इसको एक तो बन आएगा 5 बचा 0 39 11 9 ये आगे आगे अब 139 इसे प्राइम नंबर 139 इसे प्राइम नंबर इसके कोई आप factors नहीं कर सकते इसके कोई factor आप नहीं कर सकते ठीक है 1 से divisible और किसी से divisible है तब इसको प्राइम फेक्टर बोला है क्या बोला है प्राइम फेक्टर आप एसे फैक्टर जो राउम नमर जो राइम नॉर अप्रायम फैक्टर में सिंपल तो अब यह उप्रायम फैक्टर है हॉए यह वी prime number है यह वी prime factor है यह वी prime factor है ठीक है तो प्राइम factor है अपने पास में तो आप सच्छू सो हाँ prime factor था तो आप यहां पे prime number से divisible वालाs डाइट सो सकते थे 11 13 से तो अब यह जो highest prime factor है उसके sum of digit पूछा है तो 9 plus 3 plus 1 कितना जाएगा 13 आजाएगा 13 बतों का answer है तो यह 13 अप का final answer आ गया बटा चलिए next वाले पे चलते हैं यह बड़ा गुमा गुमा के एक आंट है वो काफी भूम रही है तो चलिए गुमाते हैं इसको An aunt lives the until for its morning exercise morning exercise पे निकलना स्टार्ट किया It works 4 feet east अच्छा यह तो आपको direction तो सबको पता ही होती है न नौर्थ होगी south हो गया east हो गया west हो गया तो क्या है न It works 4 feet east तो भाया इसने 4 feet east में चलना स्टार्ट किया यह east में चलना स्टार्ट किया ऐसे चल रही है 4 feet तक चली फिर क्या होगा न then makes a 160 degree turn भाया एकदम से 160 degree turn लिया है इसने 160 degree काफी turn बड़ा turn लिया है अब यह चल तो ऐसे रही थी यहां से इसका 160 turn किस side में लिया है to the right इसका right अब इसके right यह ऐसे चल रही थी इसका right अब मैं मतलब जैसे मैं ऐसे चल रहा हूँ तो मेरा right इधर होगा न अब मैं यहां से 160 degree ले रहा हूँ तो मैं इधर इस side में चल दिया तो इसका 160 degree आपका इस side आ जाएगा इसने यह घूम के 160 degree या भी या यह घूम के 160 degree तो यह फिर बचावा कितना आजएगा टोटल 180 तो यह बचावा कितना आगया 20 degree तोटल बचावा कितना आगया 20 degree फिर क्या है फिर भी क्या है अब और यह 160 degree लेके कितना चलिया है 4 feet और चलिया है ठीक है चल दर रही है 4 feet 4 feet ते 4 feet के बाद फिर उसको कुछ कंफ्यूज हुआ अगयन एक फिर यूटन लिया यूटन भी नहीं है तो 160 degree ले रही है तो फिर उसने क्या किया कि चलना इसको ऐसे था इसके राइट में इसने 160 degree लिया ऐसे चलिए यह एंगल 160 degree तो यह आपका कितना आजएगा 20 degree फिर चलना इसको ऐसे था फिर अगयन इसने 160 degree का टन लिया तो यह 160 degree तो यह 20 आजएगा ऐसे चलते यह यह यहां भी 4 feet चलिया है यहां भी 4 feet चलिया है ऐसे 4,4, 4 feet चल रही है और last में से गूम फिर के था खार के इसको पहुंचना यहीं पे है starting point पढ़ दो आफ इट मेंक्स काफी बार करने के बाद में फिर ये इस डारेक्शन पे जहां पे स्टार्ट गया था महां पे पहुंचना है तो सिंपल ट्वंटी ट्वंटी डिगरी के एंगल बन रहे हैं तो ये वहां तक पहुंचेगी तो अब इसले टोटल एंगल वनेटी डिगरी बना चाहिए 4 फिट का तो 4 इंटू 9 इंटू 4 कितना जाएगा 36 आपके पास में एंसर आजाएगा अब एगेन एक बात प्यारों में क्यूस्ट डबल डिजिट में ही आपका ये मिलेगा सिंगल डिजिट है तो 0 लगा देना साथ में ठीक है नेक्स्ट ओ काफी इच्छा रेंजमेंट है विए 5 फर्संस वेरिंग वेजिस विट नमबस 1,2,3,4,5 आज सीट ओने 5 चेर्स राउंड ये सर्कुलर टेबल एक सर्कुलर टेबल है बना लेते हैं पर एक सर्कुलर टेबल है ठीक है अच्छा उचलिए टो कि आपके नमर लिखा है हहाँ कि आपका नमर वन है आपकी नमर टो है आपका नमर थ्री ए ऐसे 5 परसंस क्या नमरींग लगा हुआ है उन नम वर्जंस को एक सर्कुलर चेर पर कितने टाइब से अपना बिथा सकते अ हैं अरेंजमेंट पुच्छा है यह ना सेटेट ओनेस फाइब सेर्स इन हाव मेनी वेज केंदे सीटेट सो देट नो टू परसन सुज बेज़स है उदा कंजिकेटिव नंबर्स आर सेट नेक्स टू इच अधर अच्छा जब तक अगर कंडिशन नहीं लगाती ना तब तो अपन अगर एन परसन्स को बिठाना होता हुथ ना सर्कुलर टेबल पे तो एंसर आता है फैक्टोरियल एन माइनस वन यह होता तो तब तो आता फोर फैक्टोरियल अगर कोई भी चैससे भी बैठे तब तो यह आता है लेगिन इसने यह एंसर नहीं देंगे क्योंकि अब अगर मैंने यहाँ पर वन का बिठाया, तो इस साइड में मेरे को टू नहीं बिठा सकता हूँ, थी बिठा सकता हूँ, फोर बिठा सकता हूँ, ठीक है, तो यह फोर है, तो यहाँ पर क्या आ सकता है, फाइफ आ सकता है, तो यहाँ पर फिर क्या जाएगा, टू आ सकता है, त किसे इनको बिठा सकते है unlikely and कि अब two और के सेड्मेफ, इस यापने फाइफ, तरीके से आपस, यह यहां भी असकता यहां भी असकता यहां भी आसकता तो इनका 5 भी जाएगा क्या अभर आपस में भी रूटेट हो सकते हें दो तरी के आगे न ऐसे और यह से तो फाइब फाइब टोटल कितने आ जाएंगे टैन वेज आ जाएंगे टोटल आपके पास टैन नंबर ओफ वेज आ जाएंगे यह चीज़ है ठीक जी चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट वाले में क्या लिखा हुआ है लट अबीस के उपर एसे बना दिया बार बनाया होगा भी थ्री डिजिट्स नंबर विट नॉनजिरो डिजिट्स सच देट नॉनजिरो डिजिट्स लेना है और इस ताइप से कंडिसनस लेने है अबीस को कि a square ब्लस बीस क्या है c square है तो अच्छा अगर मैं ऐसे लिखूँ ABC से तो वो थ्री डिजिट नमबर ही बनना चीए तो बेटा यहां से आपको क्या सीखने को मिला ABC थ्री डिजिट नमबर ही उनने चीए तो इसका मतलो A, B और C ये आपके तीनों के तीनों क्या होनने चीए सिंगल डिजिट नमबर से अरे समझ मा रहा है ये कंसेट ABC मिल तीनों ABC का मल्टीपल तीनों करें तो आपके पास यह होना चीए थ्री डिजिट नमबर अब जैसे स्पोज गो पाइथोगोर त्योरम लग रही है तो सबसे पहले क्या लिख सकता हूं मैं 345 लिख सकता हूं और क्या लिख सकते हैं शिक्स एट और टैन लिख सकते हैं अपन है न तो अग्या जैसे अपने से लिखेंगे इनको इस में तो टैन डिजिट का दिकते अब इसे आपके शिक्स एक्टी सिक्स ठीक इसको अपने से भी लिख सकते हैं 12 13 12 5 और 13 ऐसे बनेगे लेकिन यह वाला पोसीबल नहीं अपने पास जस्त यह चले हैं कि सिंगल सिंगल डिजिट के नंबर्स चलेंगे अपने पास 345 के अब सी इसको मैं इसे भी तो लिख सकता हूं अगर यह से लिखा है a square प्लस b square equal to c square लिखो या फिर b square plus c square b square plus a square is equal to c square लिखो बात वहते हैं इस तरफ सम कर रहे हैं तो सम आप ऐसे भी करो तो यहां से तो नंबर क्या आएगा a b c आएगा यहां से नंबर क्या आएगा b a c आएगा तो इसका मतलब एक नंबर तो क्या आगया 345 आगया दूसरा क्या जाएगा 435 आगया यह दो नंबर बन गए अपने पास में और निकालना क्या है largest possible prime factor प्राइम फेक्टर के पीछे पड़े जाते हैं यह प्यार मोबाल चलिए 345 को simplify करते हैं 345 को लिख सकते हैं 3 into 1 1 5 1 1 5 के factor करते हैं तो 3 into 5 into 2 3 यह आगया तो 23 prime factor है लेकिन मेरे को largest बताना है दूसरा इसको करते हैं तो इसमें अगर 3 into लिखे है तो 1 4 5 5 का लिखे हैं तो आजाएगा 2 और 9 29 तो obviously 29 is a highest prime number factor तो 29 आपका answers आजाएगा बढ़ा इसको आप note down कर सकते हो खाजी नेक्स्ट वाले पे चलते हैं क्या दिया हुआ है ओने क्लोक देरा टू इंस्टेंट बिट्विन ट्वेल नून एंड वन पीम दो बार राइट एंगल बनते हैं ठीक है दो बार राइट एंगल बनेगा अगर नैंट इंध में स्टूडेंट है तो तो उन अगर जो बच्षांट एंट येगी कि त्यारी कर रहा है वो उनके एक मेंटल अबिल्टी में चेप्टरा था आपके क्लोक उसके अंदर तो वन आउर की बीच में कितनी बार आउर और मिनिट हैंड क्या होता है नाइटी डिगी तो टू टाइमस होते हैं वो सारी चीजें उनके माइड में चलने लगी होगी तो उनके लिए थोड़ा सा इजी रहेगा कोई दिकत नहीं है तो मैं दो बार दो कंडिसन्स कौन कौन सी है वो थोड़ा सा आपको एक्स्प्लेंद कर देता हूं चलिए तो एक तो कंडिसन्स यह हो सकती है कि यहां पे 12 है और यहां पे यहां पे नहीं होगा यहां पे आपका 1 है तो एक तो क्या होगा कि यहां कही न कही आपका hour hand रहेगा hour hand छोटा रहता है यहां कही न कही आपका hour hand रहेगा और यहां कही न कही आपका minute hand रहेगा उनके बीच का यह एंगल कितना है 90 degree है थोड़ा सा है ना दूसरा condition ये हो सकता है ये 12 है ये आपका 1 है तो यहां कहीं न कहीं आपका आउर हैंड होगा और इस साइड में कहीं न कहीं आपका पहुंचा होगा तो ये आपका 90 degree angle ये हो रहे हैं वैसे ये angle round करें तो कितना angle आएगा 270 70 डिग्र अपन काउंट करें है 90 90 की दो कंडिशन्स ऐसे पोसिबल हो सकती है ठीक है यह मैं मतलब आपको समझा रहा था कि कि दो 90 कंडिशन्स कौन से हो सकते हैं अब अपन क्यों से चलते हैं और एक चीज यह है कि टोटल एंगल कितना था 360 डिग्री तो मिनिट हैंड क्या करेगा ना मिनिट हैंड की बात करें तो वो क्या करता है 60 मिनिट में मतलब 60 मिनिट कवर करेगा तो पूरा एक चकर कर लेगा तो कितना एंगल 360 डिग्री तो वन मिनिट में कितना करेगा 1 minute में कर लेगा आपके पास में 6 degree angle कौन सा minute hand की बात कर रहे है और अगर मैं hour hand की बात करूँ तो वो क्या करता है न वो 12 hours के अंदर 360 degree 12 hours के अंदर वो एक cycle पूरा complete कर देता है तो 360 degree तो 1 hour में कितना कर लेगा आपका 30 degree लेकिन 1 hour में 60 minute दोता है 60 minute में कर रहा है वो 30 degree किसकी बात कर रहे है hour hand की बात चल रहे है तो वो 1 minute में कितना कर लेगा 1 minute में कर लेगा वो 1 by 2 degree तो hour hand 1 minute में 1 by 2 degree angle चलता है और minute hand 1 minute में 6 degree angle cover कर लेता है ठीक है चलिए आगे चलते है अपन and the minute hand are dividing the difference in minutes क्योंकि minutes में बात से लिए है तो दोनों के लिए minute count करेंगे इसका भी minute hand और इसका भी minute hand तो दोनों के लिए minute में count करेंगे कितना angle है between these two instant is written as this तो एक तो angle हो सकता है ये वाला तो ये तो माल लेता है x minute के अंदर हो रहा है और ये माल लो आप y minute के अंदर ये सब हो रहा है तो एक तो equation क्या जाएगा इसके लिए बात करें तो 6x किसके लिए minute hand के लिए और इसको अगर x से multiply करें तो x by 2 minute में ये इतना करेगा is equal to 90 degree ठीक है और दूसरा हमाल लेता है 6y minus में y by 2 is equal to कितना angle 270 degree बस अपनको simplify करना है तो कितना आजएगा 12 और 11x is equal to 180 degree x कितना आगया 180 upon में 11 एक तो ये आगया यहां से करेंगे 12 minus 1 11y upon में 540 तो y कितना आजएगा 540 upon का 11 तो अपने वो difference निकालना है तो y minus x कितना आजएगा y minus x is equal to 540 upon 11 minus का 180 upon 11 तो निकाल लो तो ये 1 गया तो 440 और 440 का 460 360 upon का 11 आगया तो mix fractional में इसको convert करें तो 11 आपका आजएगा 3 तो ये 3 बचा फिर 0 तो ये आपका 2 27 और फिर 8 by 11 ऐसे लिख सकते हैं इसको तो ये आपका B upon C form है और C बढ़ा रहेगा B से ये भी दिया बाता and B by C in the reduced form C है तो A plus B plus C बताना है तो A plus B plus C करेंगे तो 32 plus 8 plus 11 ये 40, 51 आपके पास में answers आ जाएगा तो ये आपका answer दिया बाता ठीक है तो ये वाला questions भी आपका complete हुआ बाता ठीक है simple minute end, hour end के बारे में थोड़ा सगर जानकरी था तो अपना questions काफी easy था इतना कोई difficulty नहीं इसके अंदर next next वाला questions देख तो complex number का use करना पड़ेगा how many positive integers n are there such that क्या लिखा हुआ है न कि n is greater than or equal to 3 और less than or equal to क्या है 100 ये चीज है n क्या है गएगा न 3 और 300 की बीच में लेना है 3 को भी ले सकते हो 100 को भी ले सकते हो और x की पावर 2 n plus x plus 1 is divisible by x square plus x plus 1 ठीक है तो actual में अगर ये जो चीज है न x square plus x plus 1 equal to 0 इसके factor होते है अपने पास में x is equal to omega और omega square और omega is the cube root of unity कैसे आए तो आप simply इसमें x की value निकाल सकते हो क्या आएगा minus 1 plus minus minus का 3 by 2 इसको लिख सकते है x is equal to minus 1 plus minus iota by root 3 एक तो आजएगा minus 1 plus iota root 3 by 2 1 minus 1 minus iota root 3 by 2 1 omega 1 omega square omega omega square में जब भी आए ना ये दो property तो याद रख नहीं आपको एक तो ये 0 होता है और एक आपका क्या होता है ना omega की cube क्या होता है 1 होता है ठीक और omega की power 3k plus 1 क्या होता है omega होता है omega की power 3k plus 2 क्या होता है omega square होता है ये इतना आपको property complex number में यूज़ करते हैं तो ये वह बलाचीज लिख सकते हैं इतना याद रहना चाहिए, k is an integer यहाँ पर, k belongs to, इसको 3 k भी बोल सकते हो, k is an integer, चलिया, अब यह क्या है न, यहाँ से अपन को, क्या क्या रूट मिले, omega ओर omega square, तो इसका मतलो, omega ओर omega square, इसको भी divide करेंगे, तो इसका मतलो, तो अगर omega लिखा है तो यह आजाएगा 1 प्लस omega प्लस omega की पावर 2 1 divisible है तो यह value 0 आना चाहिए मतलो वह वाला point put करने पे, जैसे मैंने बोल दी कि 2 से divisible है, 2 put करूँगा तो वह equation को status पाई करेगा, वह एक factor होगा है उसका तो इसका मतलो कब 0 आएगा जब यहाँ पे यह 2 बनेगा तो यह जो 2 1 है, यह क्या आना चाहिए यह power 2 कब बनेगा आपका जिवे 3K plus 2 type का बनेगा अरे जब omega के power 3K plus 2 होगा, तभी तो आपका यह omega की power 2 बनेगा, तो 2 1 का value क्या आना चाहिए 3K plus 2 के बराबर आना चाहिए वो वो n का value satisfy करेगा, यह fix है कि अगर मैंने omega की power 3K plus 2 लिखा न, तो कितना आजाएगा omega square आएगा, और 1 plus omega plus omega square क्या आजाएगा 0 हो जाएगा तो यहाँ पे पहले मैं यह वाला value देख लेता हूँ, 3K plus 2 k का value मैंने 1 put किया k का value k का value अगर 0 put करूँगा, तो आएगा कितना 2 आएगा k का value, लेकिन k का value कहां से कहां तक पूट सकता है, अच्छा n का value इसने साब साब लिखा हुआ है, कि 3 put कर सकता हूँ, 3 put करोगे तो 8 आएगा 8 से बड़ा नमर ही possible है है न, 8 से बड़ा नमर ही possible है, तो k का value 0 भी नए put कर सकते है, 1 भी नहीं कर सकते है k का value, 1 किया तो 3 प्लस 2 आजागे, k का value 2 put करो तो 6 plus 2, 8 हाँ, तो 3 k plus 2 का value 8 आएगा k का value कतना put करने पर आपका 2 put करने पर k का value फिर 3 put करो, तो 3 put करेंगे तो 3 into 3, कितना आजाएगा 9 और यह आजाएगा 11 ठीक है ओके और फिर के का value 4 put करो तो 4 put करेंगे तो कितना आजाएगा 12 और यह 14 आगया फिर के का value 5 put करो तो 15 और तो 17 फिर के का value 6 put करो तो 18 और यह 20 और और फिर के का value 7 तो 21 और 23 अचा 8 के बाद और अगर अगर जैसे अनका value उने 3 put करेंगे तो 2 की पावर 4 क्या होता है 2 की पावर 4 होता है 16 16 यहापर मिलेगा क्या अगर मैं जैसे यह आपका के का value 2 पे आ रहा है 3 पे क्या रहा तिंतिया 9 दो ग्यारा 4 पे क्या रहा रहा चारती है 12 दो चूदा और 5 पे क्या रहा है 15 to 17 6 पे क्या रहा है अगर मैं 6 put करता हूँ तो 18 प्लस to 20 7 put करते हैं तो 21 और 23 8 put करो 24 और 26 और 5 put करेंगे 2 की पाउर 5 कितना जाता है 32 यहाँ पे तो यहाँ पे यह 7 पे आ गया 8 पे आ गया 9 put करो तो 27 और 29 और 3 3 का difference अदरा भी फिर कितना आएगा 32 आएगा यह वाला भी 32 आ रहा है ठीक है तो एक तो वाला अपका यह वाला सेटीसपाई हो रहा है यह वाला सेटीसपाई हो रहा है तो यह वाला सेटीसपाई कब हो रहा है जब N का वेल्यू 3 आएगा तब यह वाला सेटीसपाई कब हो रहा है जब N का वेल्यू 5 आएगा तब इसका मतलब क्या निकल कि आया कि n जब आप odd odd put करोगे न तब दोनों equal आएगा n अगर मैं odd number put करूँगा न तब ये equal आ रहा है ठीक है तो odd number कौन कौन से आ जाएंगे 3 और 100 की भी इसमें 3 आएगा 5 आएगा 7 आएगा 9 आएगा और 99 आजाएगे ठीक है तो total कितने number of how many positive integers n पुछाओ है तो कितने आ जाएंगे 99 is equal to 3 plus n minus 1 in 2 में 2 तो इदर आ गया तो 96 और 2 1 minus 2 तो 98 98 को 48 98 हाँ 98 का divisible 2 तो 49 एगा तो ये आपका final answer आ जाएगा जाएगा ये calculation ता मैंने मतुल detail में चीजे बताईए तो थोड़ा सा time लग सकता है तो आपको तो क्या चीजे समझो आप नहीं नी चीजे कैसे कैसे हो रहा है चलिए जे next वाले पर चलते है next वाले में क्या चीज दिया है वो देखो let the rational numbers p by q be closest to but not equal to 22 by 7 closest मतलब just pass में रहना चीजे p by q है न just pass में है approximate है 22 by 7 के but इसके equal नहीं है तो इसका मतलब यह निकल किया है कि अगर मैं 22 by 7 minus p by q करूँ न तो बहुत ही छोटा नमबर मिलेगा is very small very small और q क्या नहीं हो ना चीजे अपने पास में denominator के अगर लेश दन 99 less than 100 तो इसको simplify करो तो 22 q minus 7 p upon 7 q का value क्या होना चीजे तो यह वाला value तो अब देखो सबसे छोटा होने के लिए सुनो यह वाला value सबसे छोटा सबसे छोटा का होगा जब denominator सबसे बढ़ा होगा यह वाला value लेकिया न सबसे छोटा तो denominator लेंगे सबसे बढ़ा तो सबसे बढ़ा denominator का होगा जब q का value सबसे बढ़ा q का value सबसे बढ़ा क्या होगा ended तो लेने सकते जस्ट उससे पहले 99 तो q कितना जाएगा 99 और उपर वाला value क्या होजाएगा 1 मतलो for small ऐसे लिख सकते है या फिर very small q तो 99 and 22q minus 7p is equal to 1 तो q का value 99 put करो है आपर तो 7p is equal to 22 into 99 minus का 1 तो 99 को 22 से करेंगे 8 और 19 तो ये 8 9 1 8 7 10 11 1 2178 minus 1 करेंगे 2177 2177 7p आगया तो p कितना जाएगा खान जी एक्चल में थोड़ा सा दिक्कत होगे थे टेक्निकल p का value आए था 3111 q आया था अपने पास 99 तो अपने को पूछा किया p minus 3 q पूछा है तो 311 minus 3 से multiple करेंगे तो 272 और 2702 29 तो ये कितना बच जाएगा 3 और 11 14 बच जाएगा 14 आपका answer आजाएगा और 14 ये आपका answer दिया हुआ है next allegations पे चलते हैं बड़ा next allegations में क्या लिखा रहा है ना let ABC be a triangle and इसको आप new बोल सकते हो ohm भी बोलते हैं अगर physics में जाओ तो तो वो तो छोड़ो एक symbol दिया हुआगा अगर इस circumcircle तो एक circumcircle अपने बना लेते हैं color change कर लेते हैं ये आपका एक circumcircle आगे ठीक है तो यहाँ पे इसके अंदर एक triangle है ABC ठीक ये एक ABC triangle है और इसका circumcircle भी दिया हुआ है the internal bisector of angle A, B and C intersect circumcircle मतलो मु को at A1, B1, C1 respectively तो एका जो bisector है वो इसको cut कर रहा है internal angle bisector वो इसको cut कर रहा है A1 पे ये वाला cut कर रहा है B1 पे और ये वाला cut करेगा C1 पे इन तीनों को अगर मैं join करता हूँ जो ये triangle बन के आएगा वो A1, B1, C1 है ये वाला triangle A1, B1, C1 ठीक है अब अगर अगर अपन बात करें कि फिर अगेन क्या दिया हुआ है अगर मैं इस का इस triangle का ये बनाओं तो ये बनेगा तो ये ये आपका A2 बन जाएगा ये फिर आपका B2 बन जाएगा ये आपका C2 बन क्या जाएगा ठीक है अब थोड़ा सा calculation में अपने इसमें खेलते हैं थोड़ा सा ठीक है तो इस angle को मैंने बोल दिया कि X है तो ये वाला भी X है इस angle को बोल दिया कि ये Y है तो ये वाला भी क्या है Y है और इस point को मैं बोल देता हूँ O तो ये जो triangle B O C है ये कितना आजाएगा total angle 180 degree तो 180 degree minus में X प्लस Y और अगर इस angle की बात करें इस बड़े वाल एंगल B A C की ठीक है इसको angle A भी बोल दे सकते है अपन तो ये कितना आजाएगा 180 degree minus 180 degree minus ये 2X और 2Y माइनस होगा तो 2X प्लस 2Y ठीक है किसी एक को replace कर दो आफ तो angle A is equal to कितना आजा 180 degree minus का 2 into X प्लस Y का value कितना आजाएगा angle B O C नहीं नहीं X प्लस Y का value कितना आजाएगा यहां से गर अपन निकालें तो ये धर गया गया तो ये 180 minus में angle B O C हो जाएगा तो ये तो angle A is equal to कितना आगया 180 degree और ये minus का 360 degree तो minus का 180 degree आगया और प्लस का 2 times angle B O C आगया तो angle B O C is equal to कितना आगया इस side देके जाएगे तो ये 180 side आगे प्लस को जगा by 2 करेंगे तो ये 90 degree minus का angle A by 2 ये वाला आपको याद रख लेना है प्लस कर दिया मैंने ये वाला angle अगर इस angle B O C को निका लें तो 90 minus में ये वाला angle कर देता है तो इसमें बोलागा सबसे छोटा वाला angle कितना बोला हुआ है 40 degree angle बोला हुआ है तो angle B O C कितना आजाएगा आपके पास में 90 degree minus का 40 degree by का 2 तो कितना आगया 70 degree आगया कितना आगया 70 degree तो ये वाला angle कितना आगया 70 degree तो ये वाला angle भी कितना आजाएगा 70 degree आजाएगा ऐसे अगर मैं इस angle को निकालू तो angle अगल एक टू क्या लिख सकते हैं अपन 90 डिग्री माइनस का 70 डिग्री बाइटू तो कितना आजाएगा मतलब जस्ट इस फोमले को लगाते हैं तो 70 बाइटू कितना आजाएगा इस पर हाइस स्मोलस्ट अगल ये बनेगा तो ये कितना आजाएगा आपके पास में 35 35 माइनस करो तो 55 डिग्री आपके पास में एंसर आजाएगा 55 डिग्री आपका एंसर दिया वाथा चलिए नेक्स्ट वाले पर चलते हैं अजी क्या दिया वाथा क्या एक्वेशन है क्या एक्वेशन है कोस ए कोस बी प्लस साइड़ दिया वाथा साइन बी साइन के सी इस इकोल टू वन ठीक है एक काम क्या करते हैं क्योंकि कोसे कोस बी है तो मैं इसको यह लिख देता हूँ कोसे कोस बी प्लस में साइन ए साइन बी का खुद से मल्टिपल किया है और इदर साइन ए साइन बी के सी साइन के सी और मैंने खुद से माइनस कर दिया साइन ए साइन बी इस इकोल टू यह आ गया वन टू टू से मल्टिपल और कर दो तो यहां भी टू कर दो यहां भी 2 कर दो इधर भी 2 और इधर भी 2 तो इधर equal to 2 लिख दो 2 को मैंने लिख दिया 1 plus 1 1 plus 1 इसलिए लिखा क्योंकि इस 1 को लिख सकते हैं अपन cos square A plus में sin square A और इस 1 को लिख सकते हैं cos square B plus sin square B अब आपको sin को उसमें से खेलना आना चीए बटा A plus cos square B और इस side वाला यह लेकिया है minus का 2 cos A cos B similarly sin square A plus sin square B minus का 2 sin A sin B और plus में इसको पूरे कोई side देखिया हुआ तो यह आपका हो जाएगा positive यह हो जाएगा negative तो यहां से 2 sin A sin B common आगिया यह ना तो यहां पर क्या बचेगा 1 minus का sin K C is equal to 0 इसको क्या लिख सकते है अपन इस पूरे को मिलाके इस पूरे को मिलाके लिख सकते है अपन cos of A minus cos B का whole square यह आजाएगा और इसको लिख सकते हैं sin A minus sin B का whole square और यह क्या आजाएगा ना प्लस में 2 sin A sin B into 1 minus का sin K sin K C is equal to 0 अब सोचो यार यहां पर दो perfect square है एक यह तीनों मिलके जिरो बन रही है कब 0 होगा जब perfect square 0 होगा यह भी 0 होगा यह अगर 0 है तो यहांसे तो A equal to B आ गया यहांसे भी A equal to B आ गया यह 0 यह 0 तो A और B का value 0 0 रख लिए लेकिन ट्राइंगल की बात चल रही है तो यह 0 नहीं हो कि यह 0 बनेगा इसका मतलब sin KC का value 1 आ गया तो KC का value 1 कब कब हो सकता है sin actual में 1 बेटा यहां यहां होता है यहां पे एक तो यहां पे 1 रहता है sin का value यहां पे sin का value 0 रहता है यहां भी 0 रहता है और यहां पे minus 1 रहता है यह आपको पतावना चीए यहां पे angle होता है 4 and plus 1 pi by 2 n का value अगर मैं one put करूँगा तो pi by 2 आएगा n का value जिरो put करेंगे तो भी आएगा n का value one put करेंगे तो 5 pi by 2 आएगा तो एक तो आएगा 90 degree और एक 450 degree लेकिन अपने पास यहां पर लिखावा था कि KC does not exit 360 degree तो KC का एक ही value आएगा कौन सा 90 degree KC का एक ही value मिल गया 90 degree तो KC is equal to 90 degree तो अब क्या क्या possibility है वो देखना पड़ेगा कि कौन कौन सी possibility अपने पास बनके आ सकती है तो K का value मैं one लेक सकता हूँ तो C कितना जाएगा 90 degree K अगर मैं 2 लिखूँ तो C कितना जाएगा 45 degree कि अगर 3 रखें तो C आजाएगा 30 degree कि अगर 4 रखें तो C कितना जाएगा 45 का आदा लेकिन इसमें बोला क्या हूआ था अपने पास में For some positive integer K where KC does not exist मैं टूद ABC in degrees are positive integers ABC भी क्या होने चीए integers होने चीए ठीक है तो KC value 4 रख सकते हो कि आप 4 जैसी रखूँगा न मैं 2 पे कितना है था 45 45 का अपकरेंगा 22.5 यह आएगा 22.5 degree इसको reject करना पड़ेगा कि अगर मैं 5 लेता हूँ तो 4 पे यह आप से नहीं आ रहा है बतलो तो 5 से कर डिवाइड करें इसको तो C कितना जाएगा 1 और 4 18 डिगरी यह चलेगा यह भी चारों चलेगे कि आप 6 पूट करो तो 6 कितना जाएगा C का value 1 3 और 0 तो 15 डिगरी यह भी चल जाएगा कि आप 7 पूट करो तो 7 पूट करेंगे तो कितना जाएगा 1 2 और 0 निया पाएगा 8 पूट करेंगे 1, 0 नहीं आपाएगा, 9 put करेंगे तो आपके पास आ जाएगा तो किया आपका, अगर मैं 9 put करता हूँ तो C के आ जाएगा 10 degree, तो ये भी चल जाएगा तो कितने possibilities है 9 possibilities है For some integers के 9 थोड़ी हो गया है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 है न 6 ही possibilities है तो 6 आपका answer दिया है तो इसको देख सकते हैं उन्हों डाउन कर सकते हैं चलो, next वाले पर चलते हैं Next वाले questions में क्या दिया है कि A natural number K जो 1 से बढ़ा है So-called good Is cold good, so-called नहीं If there exists natural number This, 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 such that this conditions Okay तो K का value अगर मैं 2 put करता हूँ तो 2 को तो अपन क्या लिख सकते हैं 1 प्लस 1 लिख सकते हैं इक्वल टू 2 अगर मैं 2 से डिवाइड गया तो 1 by 2 प्लस 1 by 2 इस इक्वल टू 1 तो same आ गया different आने चीए तो K equal to 2 से satisfy नहीं हो पाएगा K equal to 3 लिख सकते हैं क्या तो मैंने 6 लिखा 6 को लिख सकते हैं 1 plus 2 plus का 3 फिर मैंने 6 से डिवाइड गया तो इससाइड आजाएगा 1 तो यह आदगा 1 by 6 यह 1 by 3 यह 1 by 2 तो इसको मैं लिख सकता हूँ 1 is equal to 1 upon root 36 1 upon root 9 1 upon root 4 और यह ऐसे ही लिखा है तो K का value 3 possible है K का value मैं अगर 4 रखा तो किसको लिख सकते हैं अपन अगर मैंने यह लिखा 12 लिख दिया 1 plus 2 plus 3 plus 6 फिर डिवाइड गया तो 1 is equal to 1 by 12 1 by 6 1 by 4 1 by 2 1 is equal सकता है 1 upon square root का 144 1 upon root के अंदर 36 और root के अंदर 16 root के अंदर 4 possible है तो K का value 3, 4, 5 ऐसे good possible है अपने पास तो अपने पास F1 कितना आ जाएगा फिर F1 आ जाएगा आपके पास में 3, 4, 5 कितना N तक लिख दिया अपने तो इसका sum कितना जाएगा N by 2 2, 2A मतलब 6 2A मतलब 6 प्लस N माइनस 1 in 2 में 1 तो कितना आगया N in 2 में N प्लस 5 तो तो अपने पास में F1 आ गया N in 2 N प्लस 5 बाइटू तो दूसरा किया F of N प्लस 5 तो F of N प्लस 5 किया N की जीक प्लस 5 तो ये N प्लस 5 आ जाएगा N प्लस 5 में 5 वोर करेंगे तो N प्लस 3 आ जाएगा बाइटू आ जाएगा ठीक है तो F of N प्लस 5 बाइटू F N इक्वल टू कितना आ जाएगा 2 से 2 कैंसिल आउट N प्लस 5 से N प्लस 5 कैंसिल आउट N प्लस 10 बाइट न मतलब 1 प्लस 10 बाइट और ये क्या होना जीए न इस एन इंटिजर होना जीए इंटिजर कब आएगा जब 10 बाइए न इंटिजर होना जीए 10 बाइए न बिलोंगस टू इंटिजर शोरी नेच्रल नमर नी इंटिजर तो कब कब पोसिवल है जब N का वेल्यू क्या हो सकता है 1 हो सकता है 2 हो सकता है 3 नहीं हो सकता है 4 नहीं हो सकता 5 हो सकता है और 10 हो सकता है तो क्या बोलना है अपन को निकालना कहा है sum of all values 1 plus 2 plus 5 plus 10 15, 17, 18 18 आपका answer दिया हुआ है तो इसको note down कर सकते हुए बेड़ा जी हाँ जी next वाले questions पर चलते है क्या दिया हुआ जी each of the numbers x1, x2, x dot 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 x101 is plus 1 या फिर minus 1 कोई भी पूट कर सकते है मर्जी के कोर्डिंग डिपेंड करता है जो कंडिशन दिया हुआ ना what is the smallest positive value of this summation i greater than equal to 1 less than or equal to j is less than or equal to 101 x i x j x i x j जैसे आप suppose गरो i का value वने मन पूट किया तो यह x1, x2 हो गया x1, x3 हो गया x1, x3 हो गया x1, x3 हो गया x1, x3 पूट करो वो सारा value अपन को find out करना है तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि x1 plus x2 plus x3 plus x4 plus dot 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 plus x101 का whole square is equal to x1 square सबका square आएगा x1 square x2 square x3 square plus dot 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 plus x101 का square plus two times दोनों का multiple वो तो यही चीज़ बन के आएगा summation इसको मतलों कुछ बोल देते है अपन p बोल देते है तो यह p आजाएगा तो मनको p का value निकालना है किसी तरह तो 2p is equal to क्या आगया इसको क्या ले सकता हूँ है summation i equal to 1 से लेके 101 तक x i का square minus summation x i i equal to 1 से लेके 101 तक और फिर पूरे का square ठीक है अब यह जो value है यह वाला value कितना हो सकता आपको x i square निकालना है अब x1 का value आपका या तो plus 1 होगा या फिर minus 1 होगा लेकिन squaring तो 1 ही आएगा न always तो इसका मतलव ची आपसी x1 square करो वह भी 1 होगा x2 square करो वह भी 1 होगा x3 square करो वह भी 1 होगा ऐसे ही आपने x101 का square किया वह भी 1 आएगा सब 111 होगे तो सबको अगर मैं add करता हूँ इसका value तो आएगा 101 अच्छा मैं अगलत लिखते हैं यहां पर यह plus होगा यह minus आएगा ठीक है तो पहले यह लिखते हैं अपन summation x i i equal to 1 से लेके 101 का whole square minus में कितना आया था यह 101 आएगा अब यह equal to 2p है और p का smallest value निकानना है summation of x i करेंगे तो यह कोई ना कोई integer आएगा किके अपन कोई plus value पुट करेंगे कोई minus 1 पुट करेंगे तो कुछ ना कुछ एक integer आएगा उसका square कर रहे हैं तो यह perfect square होगा यह क्या कर रहे है square कर रहे हैं तो यह perfect square होगा तो अपनको ऐसा perfect square find out करना 10 के आसपास, 101 से बड़ा ही होना चीए, लेकिन उससे आसपास निकालेंगे smallest value के लिए, तो वैसे तो 101 इसलिए लिखा क्योंकि 10 का square होता है 100, तो अगर 100 लिखता तो अपन 10, इसके लिए 100 value पूट करते हैं, लेकिन 100 से तो बड़ा पूट करना अप 10 आजाएगा, इसका answer 10 आजाएगा, अब इसके लिए 121 बनने के लिए, आपके पास या तो ये value बनागा 11 या फिर minus 11, ये 121 कब बनेगा, जब या तो बनेगा 11 या फिर minus 11, तो इसका मतलब 11 बनने के लिए तो अपनों क्या करना पड़ेगा, 56 plus 1 put करेंगे, और 45 minus 1 put करेंग 11 बन जाएगा, ये minus के लिए इसका उल्टा कर देना, तो ये आपके पास हो जाएगा, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट वाले में क्या दिया है ना, find the smallest positive integer n, जो की 10 से बड़ा होना चाहिए, such that, n plus 6 is a prime number, n plus 6 तो क्या आएगा, prime number, और अब देखो, prime number always क्या आतना, odd number होते हैं, except 2, लेकिन आपे plus 6 कर रहे हैं, तो 2 तो possibility है नहीं बनने की, तो ये 2 से बड़ा है कोई prime number होगा, तो वो odd number होगा, तो इसका मतलब अपने लिख सकते हैं, n plus 6 is a odd number, तो n plus 6 को मैं लिख सकते हूँ, n plus 6 एक odd number है, 6 आपने even लिख दिया, तो ये n क्या होगा, even में ऐसा क्या add करें, कि वो odd आजाए, तो odd तो लाना पड़ेगा, क्योंकि even plus even always क्या आएगा, even ही आएगा, even plus even अगर add करते हैं, तो वो even ही आएगा, तो odd earning के लिए आपके पास n क्या होना पड़ेगा, odd number होना पड़ेगा, बड़ा बोथ छोड़ छोड़ पॉइंट्स हैं, लेकिन ये बोथ आपको दिमाग लगए करना पड़ेगा, n odd number है, तो n कितना आगया, 2k plus 1 टाइप आगया, ये द्यान में रखो, n क्या आजएगा, 2k plus 1 टाइप, ठीक है, फिर मैंने बात लेके आते हैं, इस पे, 9n plus 7, ये क्या बोलाओ है, is a perfect square, तो is equal to लिख दिया मैंने, m square, perfect square, n क्या 2k plus 1 है, तो 9 into 2k plus 1 plus 7 is equal to m square, तो ये आजएगा 18k, और ये 9 plus 7, 16 तो आजएगा m square मैंनस का 16, तो आजएगा 18k, m मैंनस का 4, m प्लस का 4, 18k है, तो इस तरफ ये एक even number है, 18 का मैंने even number, तो ये वाला भी even number होना चीए, तो उसके लिए आपका m क्या होगा even number, मतलब m क्या लिख दिया मैंने, 2p लिख दिया, चीक है, तो क्या आजएगा, 18k is equal to 2p मैंनस का 4, 2p प्लस का 4, तो यहां से 2 common ले लेते हैं, 2 to 4 ले ले लेते हैं, तो यहां से तो आजएगा, p मैंनस का 2, p प्लस का 2, 4 इस से अटाएंगे, तो यहां पर लिख सकते हैं, 9k is equal to 2 times, p मैंनस 2, p प्लस 2, इधर 2 times लिख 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 तो इस तरफ का number क्या आगए, यह even number आएगा, क्या आएगा, even number, तो इस तरफ भी even आने चीए, तो k फिर क्या आजाएगा आपके पास, 2L type आजाएगा, 2L कोई number काफी substitute कर रहा हूँ मैं, तो यह 18L, 2 into, p मैनस 2, p प्लस 2, तो आपके आपास आजाएगा, यह 9L is equal to, p मैनस 2, p प्लस 2, तो simply, अपने इतना बोल सकते हैं, कि जो p होगा, वो 9 का कोई ना कोई multiple form में रहना चीए, p को लिख सकते हैं, 9Q प्लस 2, या फिर 9Q मैनस 2 form में, p यह है, तो m कितना आजाएगा, m आजाएगा, 2 times 9Q प्लस 2, या फिर 2 times 9Q मैनस 2, ठीक है, तो value put करते हैं, अगर मैने Q का value 1 put किया, यहाँ पे, तो m कितना आजाएगा, 9, 11, m आजाएगा, 22, m कितना आजाए, 22, तो यहाँ पे, n ही निकालना था, तो 9N plus 7 is equal to 22 का square, तो कितना आजाएगा जी, यह 2 से किया, 44, 44, 484, 484, यह से 7 करेंगे, तो 470 आपका 7 आजाएगा, यह ना, 477 अगर मैने N को divide किया, तो 5, और 2, और यह 53 आजाएगा, यह 53 आजाएगा, यह 53 आपको answer दिया आजाएगा, अगर मैं यह वाला put करूँगा, तो फिर satisfy नहीं करेगा, simple, ठीक है, तो काफी easy questions था, कोई tough नहीं था, इसके ना, हाँ, नेक्स्ट वाले questions पर देखो, कि आपको A1, A2 स्टाइप से सब कुछ मैंने पहले ही लिख दिया, एक चीज़ तो क्या कर सकते हैं, कि parallel कैसे बना सकता है, अगर मैं इनको ऐसे parallel कर दो, यह side जोड़ दो, यह side जोड़ दो, तो parallel diagonals बन रहे हैं, तो इसके लिए मनें इसको छोड़ा, बाकी सब को लिख लिए, ऐसे मनें इसको छोड़ा, ऐसे ऐसे कर देंगे, फिर मनें इसको छोड़ा, ऐसे 7 कर देंगे, चीक है, तो ऐसे कितनी बार छोड़ सकता है, एक, दो, तीन, चार, पांच बस फिर ये सेम बने लग जाएगा तो 5 into कितने कितने बचेंगे अगर मन इसको छोड़ा तो 1, 2, 3, 4 4 में से कर सकते हैं तो 4C, 2 तो 5 into 4 into 3 by का 2 तो ये 2, 6 30 आ जाएगा फिर एक तरीका क्या कर सकते हैं इसको छोड़ो पास, फिर कितना बचेंगे दो-दो छोड़े हैं अगर तो 1, 2, 3 3 possibility बनेगा तो तब अपन 5 into 3 में से कोई 2 select करना पड़ेगा तो 5 into 3 into 2 by का 2 तो ये cancel out 15 तो 30 plus 15 45 आपका answer आजाएगा तो इसको note down कर सकते हैं तो 5 तो 5 वे दो घ्या कि दो ये शो प्रोम धन एसको band